Welcome to CIVIL ENGG PRACTICAL KNOWLEDGE। तो दोस्तों एक नए टॉपिक में आप सभी का स्वागत है। तो आज हमारा टॉपिक होने वाला है Compressive Strength of Concrete। जो कंक्रीट की Compressive Strength होती है वो पहले दिन से लेकर और 28 दिनों तक किस प्रकार से बढ़ती है, तो आज इस वीडियो में हम वही जानेंगे। तो फ़र्स्ट डे में फ्रेंड जो कंक्रीट की Compressive Strength होती है वो होती है 16%। मतलब आपने कंक्रीट बिछाया और उसके बाद उसे 24 घंटे हो गए, तो उसके बाद जो है फ्रेंड्स उसकी Compressive Strength कितनी हो जाएगी, वो हो जाएगी 16% उसकी जो है Compressive Strength हो जाएगी। अब ये फ्रेंड बहुत ही सिंपल लगता है कि यार ये कहाँ पे एग्जाम में आएगा, लेकिन यही कई बार जेई के एग्जाम में और एसडीओ के एग्जाम में भी, कई बार बड़े-बड़े एग्जाम्स में भी आ जाता है। क्योंकि फ्रेंड जो जिसे हम नॉर्मल समझते हैं वही बेसिक है, वहीं से स्टार्टिंग होती है हर चीज़ की। तो फ्रेंड सबसे अगला जो है 3 दिन में कितना होगा कंक्रीट की Compressive Strength, वो होगी हमारे पास 40%। 7 डेज में कितनी होगी, वो होगी 65%। 14 डेज में कंक्रीट की स्ट्रेंथ कितनी हो जाएगी, 90%। फ्रेंड्स यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 90% तक जो है वो कंक्रीट अपनी स्ट्रेंथ गेन कर लेता है, कितने, 14 डेज में। इसीलिए फ्रेंड्स जो हमारे पास जो नॉर्मल जो, जो ठेकेदार है वो क्या कहते हैं कि 18 डेज में, 20 डेज में जो है शटरिंग वगैरह खोल दो, और जो हमने स्लैब कास्ट की हुई है, जो हमने जो स्लैब कास्ट की हुई है वो उसमें जो है शटरिंग वगैरह रिमूव करके उससे जो है 12-13 दिन तक उसकी जो है क्यूरिंग करने के बाद जो है उसे फिर थोड़ा बहुत ड्राई होने के बाद 18 या 20 डेज के बाद वो कह देते हैं कि वो शटरिंग खोल दो। तो वो इसीलिए कहते हैं कि फ्रेंड्स जो 90% तक जो है वो कंक्रीट की Compressive Strength वो अपनी कंक्रीट जो है स्ट्रेंथ गेन कर लेता है। तो फ्रेंड ये जो प्रैक्टिकली है वो तो 28 डेज तक ही कहा जाता है कि 28 डेज तक ही हमने जो है शटरिंग खोलनी है, लेकिन जो वो इकोनॉमिकली भी थोड़ा बहुत देखते हैं कि जो हमारे पास शटरिंग का जो किराया पड़ रहा होता है तो उसके हिसाब से वो 90% के बाद जो है उसमें एक दो बल्लियां लगाकर ये स्लैब होती है, इसमें नीचे एक शटरिंग खोल के इस प्रकार से ये हमारे पास ग्राउंड हो गया, तो एक दो बल्लियां लगाकर वो इस तरीके से स्लैब को छोड़ देते हैं ताकि उसमें कोई भी मेजर क्रैक वगैरह की प्रॉब्लम ना आए। अब वैसे तो आती ही नहीं है फ्रेंड इस तरह की कोई प्रॉब्लम, तो इसलिए 90 डेज जो है 14 डेज के बाद कंक्रीट Compressive Strength अपनी गेन कर लेता है। अगला है 28 डेज। 28 डेज में फ्रेंड्स ये आप जैसा कि देख रहे हैं 99% तक जो प्रॉपर उसने जितनी गेन करनी होती है स्ट्रेंथ कंक्रीट ने वो कर लेता है। उसके बाद यहाँ से जो है धीरे धीरे अपनी स्ट्रेंथ वो गेन होती रहती है। तो ये थी एक CIVIL ENGG PRACTICAL KNOWLEDGE video. अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो हमारे चैनल को जरूर subscribe कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा। हमारा Instagram पर पेज है CIVIL ENGG PRACTICAL KNOWLEDGE नाम से, जाइए जरूर फॉलो कीजिए friends. Thank you for watching. Vande Mataram, जय हिंद।